देखिए, मेरा नाम शैलेंद्र सिंह दीपू है, लखनऊ से मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड से उपाध्यक्ष हूँ इस समय।
आने वाले विधानसभा 2022 में आपकी पार्टी की क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, समाजवादी पार्टी की रणनीति बिल्कुल साफ है। जिस तरह से पाँच साल से लगातार भारतीय जनता पार्टी के लोगों द्वारा, नेताओं द्वारा जिस तरह से आम जनता को ठगा गया, वो समाजवादी पार्टी उन लोगों के साथ खड़ी है और समाजवादी पार्टी किसानों के हक में बात कर रही है। समाजवादी पार्टी अपने जो पिछले कार्यकाल में जो विकास कार्य किए, उनके आधार पर हम लोग हम लोग ज़मीन पर जाने का काम करेंगे।
बात बताएँ।
देखिए, लगातार योगी सरकार काम कर रही है, वो तो आप भी देख रहे हो, बैनर पोस्टरों पे काम कर रही है। जो दिखाई दे रहा है सोशल मीडिया पे और मीडिया पे, बस वही चीज़ें लोगों में चर्चित हैं। बाकी हकीकत क्या है वो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। समाजवादी पार्टी ने अपने पिछले कार्यकाल में जो काम किए हैं वो जग जाहिर है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। हम लोग उसी के आधार पर योगी सरकार को घेरने का काम करेंगे और जनता को जागरूक करने का काम करेंगे। और आने वाले समय में जब चुनाव होगा 2022 का, आप देखिएगा, और पूर्ण बहुमत से हम लोग समाजवादी पार्टी की सरकार बनाएंगे उत्तर प्रदेश में। और योगी सरकार को पता है कि किसान इस बार उनकी उनकी नैया को पार लगाने वाले नहीं हैं और वो समाजवादी पार्टी के साथ है, इसीलिए वो विपक्ष को कमज़ोर करने का काम कर रहे हैं। न्यूज़ चैनल पर देख रहे हैं।
विपक्षी नेताओं को लखीमपुर नहीं जाने दिया
देखिए, विपक्ष के नेताओं का तो धर्म है, संविधान को अधिकार देता है कि अगर वो किसी की आवाज़ बन सके तो बनना चाहिए। और इसमें इसमें योगी सरकार जो है, जो रवैया इस समय अपना रही है, तानाशाही रवैया अपना रही है, आने वाले समय में बहुत ज़्यादा इनका कार्यकाल नहीं रह गया है। मैं आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूं कि योगी सरकार जिस जिस अहंकार में डूबी हुई है, वो अहंकार 2022 में उनका टूट जाएगा। और पूरी समाजवादी पार्टी जिस तरह से उनका विरोध कर रही है, वो करना भी चाहिए, क्योंकि योगी सरकार जिस तरह से जिन मुद्दों के साथ आई थी, भ्रष्टाचार के मुद्दों के साथ आई थी, युवाओं को रोजगार देने के मुद्दों के साथ आई थी, जो उत्तर प्रदेश में खुशहाली को उसके रास्ते पर लेके जाएगी, उस उस मुद्दों के साथ आई थी। आज पूरा उत्तर प्रदेश त्रस्त है। कोरोना काल में भी आपने देखा पूरे उत्तर प्रदेश का क्या हाल हुआ, लोग ऑक्सीजन के लिए लोग दर दर भटकते आप लोगों को दिखाई दिए। तो समाजवादी पार्टी यही चाहती है कि उनके हक में बात हो बस।
योगी जी तो कह रहे हैं कि विपक्ष काम नहीं करने दे रहा है, रणनीति।
अरे तो विपक्ष काम नहीं करने दे रहा है तो उनको कुर्सी खाली कर देनी चाहिए, विपक्ष के लोगों को मौका देना चाहिए। उनको काम करना अगर आता हो तो ऐसी बातें बोल करके क्यों अपना।